एरर मैसेज में लिखा है member date of birth does not match with available data in unified portal. इसके साथ में ही आपके पास ऐसा मैसेज भी आ सकता है कि available name spelling does not match with data available with unified portal. ठीक है, तो चाहे आपका नेम गलत हो, चाहे आपका Date of Birth गलत हो, कैसे आप ठीक करेंगे, प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये video कंप्लीट देख लीजिएगा। जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल जानकारी है। पहले मेरा परिचय जान लीजिए, फिर आप इस video पे ज़्यादा भरोसा कर सकेंगे। मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूँ। जो यहाँ आपको बताने जा रहा हूँ ये मैं आपको विद प्रूफ बताऊंगा। देखिए, ये PF के अधिकारी हैं। इन PF अधिकारी से मैंने इसी सवाल को पूछा था। ये सवाल मेरे मन में बहुत दिनों से था। मैं आपके इन सवालों को देखता हूँ और मुझे ये चीज़ें पता हैं कि ये कैसे होना है, लेकिन जब मेरे को मौका मिला PF अधिकारी से सीधे तौर पे पूछने का, तो मैंने आपके इस सवाल को ज़रूर से उठाया है। uan activate nahi ho pa raha hai, name date of birth mismatch आ रहा है। तो ना PF अधिकारी का कहना है कि अगर आप अपना लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो आपको क्या ज़रूरत है, आपको ज़रूरत है जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म भरने की। अभी इस जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के अंदर में क्या-क्या तकनीकी बातें हैं जो आपको समझना ज़रूरी है वो आपको मैं बता देता हूं। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर आपका आधार कार्ड लिंक हो चुका है उस वाले uan से, तो आप नया uan number नहीं बना सकते हैं, ये चीज़ तो पक्की हो गई। अगर जो uan number है उसमें आधार कार्ड लिंक नहीं है तो निश्चित तौर पे आप एक नया uan number बना सकते हैं, ये समझ आ गया। अब अगर आपको ऐसा लगे कि भाई हमारा तो उसी uan के अंदर पैसा पड़ा हुआ है और हमें तो वो uan activate कराना है, या फिर आप नई जॉब ज्वाइन करने जा रहे हैं, वहाँ आपको ये चीज़ कह, कहा जा रहा है कि भाई आपका uan number सही नहीं है, हम आपको जॉब पे नहीं रखेंगे, तो ऐसे में आपको ये जॉइंट डिक्लेरेशन करवाना बहुत नेसेसरी हो जाता है। ये किससे करवाओगे? ये जिस जगह आपने नौकरी की है उनमें से किसी भी जगह से करा सकते हो। मान लो कि तीन कंपनियों में आपने नौकरी करी, अगर आ, तरीके से तो पहली वाली कंपनी ने आपका uan बनाया है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि पहले वाली कंपनी ही आपका करेक्शन करे। अगर आपने बाद में आधार कार्ड में करेक्शन कर लिया है तो आप दूसरे नंबर या तीसरे नंबर कंपनी, किसी एक कंपनी से भी अगर आप जॉइंट डिक्लेरेशन वाला काम ये करवा लेंगे तो आपका uan number open हो सकेगा। और जब uan open हो सकेगा तो बाद में आप चाहें तो इस वाले या इस वाली कंपनी से आप करेक्शन करवा सकते हैं। फॉर्म सिंपल से आपको भरना है। सिंपल सा क्या फॉर्म है, जैसे फॉर्म भरना तो वैसे मैंने बता रखा है, लेकिन क्योंकि ये एक डिटेल video है तो मैं आपको वापस से बता देता हूँ। देखिए, ये जो है ना, ये लेटर पैड पे बनेगा। जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म जो है कंपनी के लेटर पैड पे बनाया जाएगा। उसके बाद यहाँ डिटेल क्या लिखा जा रहा है, आई, आई मतलब आपका नाम, हैविंग uan number, आपका uan number, PF member ID आपको नहीं पता होगी तो वो कंपनी आपको बता देगी। आपको अपना आधार नंबर यहाँ लिखना है। उसके बाद आपको अपने कंपनी का नाम लिखना है। उसके बाद आपको अब नीचे आएंगे, सारी डिटेल आपको भरनी है। अब समझिएगा कि जितनी भी डिटेल्स आपके पास हैं, जो जो सही डिटेल है, जैसे आधार नंबर आपका सही है वो आप भरिए, अपना सही नाम भरिए, Date of Birth भरिए, जेंडर भरिए, फादर नेम भरिए, रिलेशनशिप में फादर लिखिए, date of joining, date of leaving अगर आपको नहीं पता है तो आप मत भरिए। ये वो चीज़ें हैं जो आप करेक्शन करना, मतलब अगर करेक्शन करने की ज़रूरत है, जैसे date of joining, date of leaving भी गलत है तो आपको ज़रूरत लगे तो आप भरिए, वरना मत भरिए। लेकिन ये जो बेसिक चीज़ें हैं जैसे Aadhaar name, date of birth, gender, father name, relation, ये तो भरना ही भरना है। मैरिटल स्टेटस में जो भी आज की स्थिति हो वो भरिए, नेशनैलिटी में इंडियन भरिए, ये समझ गए, ये भरना हो गया। अब हम आगे चलते हैं। देखिए आपको फॉर्म ये भरना पड़ेगा, एक एक कॉलम में आपको बता रहा हूँ, इसी हिसाब से आपको भरना है। उसके बाद देखिए ये जो चीज़ है ये अब आपके कंपनी के अधिकारी को भरना है। कंपनी का अधिकारी क्या भरेगा, जिस अधिकारी के सिग्नेचर PF ऑफिस में जमा है उसी अधिकारी की डिटेल भरी जाएगी। इसमें अधिकारी का नाम, अधिकारी के पिता का नाम, अधिकारी आपके किन किन कागज़ों को अभी आपके रिक्वेस्ट के साथ लगा रहा है वो, तो कागज़ क्या लगाने हैं, कागज़ में नाम के लिए अलग कागज़ होते हैं, Date of Birth के लिए अलग कागज़ होते हैं। उसकी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, मैं आपको एक रफ आइडिया दिखा देता हूँ। देखिए मैं आपको कंप्लीट ही बता देता हूँ। ये हम जॉइंट डिक्लेरेशन पे गए, इस जॉइंट डिक्लेरेशन में सर्कुलर के अंदर हम यहाँ पे आ जाते हैं। रुक जाइए, मैं आपको दिखा देता हूँ कंप्लीट जानकारी। सर्कुलर पे हम आ गए। सर्कुलर में देखो, अगर आपका नाम बदलना है, आपको नाम बदलना है तो ये सभी डॉक्यूमेंट है। आप यहाँ पे रोक के इन डॉक्यूमेंट्स को देखिए। इन डॉक्यूमेंट्स में से आपको कोई तीन डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको Date of Birth बदलना है, Date of Birth बदलने के लिए यहाँ पे आपके पास ये छः डॉक्यूमेंट है। इनमें आप आधार कार्ड को मत मानिएगा, बाकी आप छः डॉक्यूमेंट में आ, ये छः डॉक्यूमेंट आपको दिख रहे हैं, ये वाले डॉक्यूमेंट हो गए। साथ में ही पैन कार्ड। अगर मैं आपको प्रैक्टिकल बताऊं, प्रैक्टिकल जानकारी दूं तो आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड और आपका साथ में अगर ड्राइविंग लाइसेंस हो, इन तीन जगहों पे अगर आपका नाम, आपका फादर नेम, आपका Date of Birth, ये तीनों मैच कर रहा हो तो आप इन तीन डॉक्यूमेंट्स को लगा सकते हैं, इससे आपका हो जाएगा ठीक। फादर नेम की बात करें तो फादर नेम के लिए ये डॉक्यूमेंट्स हैं आपके पास, और साथ में ही ऊपर की तरफ आप चलेंगे तो यहाँ पे आपको और भी एडिशनल चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। तो ये आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, टेंथ का सर्टिफिकेट, ड्राइविंग लाइसेंस, इस तरह की चीज़ें आप वहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो इनमें से तीन डॉक्यूमेंट लगाने हैं। अब मान लो कि तीन डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हो, मान लो कि नाम भी गलत है, फादर नेम भी गलत है, वो क्या बोलते हैं, Date of Birth भी गलत है, तो ऐसे में फिर इन डॉक्यूमेंट्स के अलावा आपको कंपनी से एक लेटर बनाना पड़ेगा जिसमें कंपनी एक जिम्मेवारी लेगी कि हाँ भाई हमसे गलती हो गई है और हम इसकी जिम्मेवारी लेते हैं, ये करेक्शन आप करके अलाउ कीजिए, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे मेंशन कर दिए जाएंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हैं। उसके बाद वी मतलब यहाँ आपका नाम, यहाँ पे कंपनी के अधिकारी का नाम, यहाँ पे मेंबर अपना साइन कर देगा और यहाँ पे कंपनी का अधिकारी गोल वाली मोहर लगा के साइन कर देगा, ठीक है। ये आप इस तरह से फॉर्म भरिए। इसके साथ में जो आपको मैंने डॉक्यूमेंट बताए हैं वो डॉक्यूमेंट आप लगाइए। उन सभी डॉक्यूमेंट्स पे आपके सिग्नेचर होना अनिवार्य है और साथ में ही कंपनी अपना मोहर लगा के सिग्नेचर लगाएगी, मोहर सिग्नेचर, ठीक है। ये तीन डॉक्यूमेंट आप इस तरह से बनाइए। और अगर आपका PF ऑफिस आज के समय, आज ये है 12 जून, आज के समय में PF ऑफिस, कुछ PF ऑफिस मना कर रहा है कि हम आपका फॉर्म ऑनलाइन ही लेंगे, ऑफलाइन नहीं लेंगे। तो ये जो PF अधिकारी हैं इनका कहना है कि हम जल्दी ही ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध करा देंगे। फ़िलहाल ये सुविधा ऑनलाइन उपलब्ध नहीं है, जहां एम्प्लॉयर अपने पास से इस फॉर्म को भर के आपका जो PF ऑफिस है वो भेजेगा। जैसे अभी आपने फिजिकल फॉर्म भरा ना, वो फिजिकल फॉर्म जो है एम्प्लॉयर के पास से भर के फिर आपका आप अपलोड कर पाएंगे। इसमें आपके कंपनी के सहयोग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर मान लो कंपनी बंद है तो उस केस में अलग चीज़ें बताई गई हैं कि आपके कुछ अधिकारी हैं जिनके सिग्नेचर वगैरह से आप ये काम करवा सकते हैं, ठीक है। आ, अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये अधिकारी ने इस विषय पे क्या कहा है। बाकी अगर आप पूरा डिटेल में देखना चाहें तो आप सोशल EPFO के यूट्यूब चैनल पे जाके इस पूरे यूट्यूब लाइव को देख सकते हैं, जहां और भी बहुत सारे सवालों के जवाब दिए गए हैं, जहां हमने भी बढ़ चढ़ के अपने सवाल पूछे, जैसे मिसमैच के अलावा यूएन डिसेबल के लिए पूछा, डीएससी के बारे में पूछा, हस्बैंड रिलेशनशिप नहीं आ रहा है वो पूछा, जिनका आधार लिंक नहीं है वो जॉइंट डिक्लेरेशन कैसे करेंगे ये भी पूछा, ठीक है, केवाईसी नहीं की जाती है वो भी पूछा। तो जो भी आपके एक्चुअल सवाल होते हैं, एक्चुअल परेशानियां होती है, वो मेरे को पता है, उस बारे में हमने यहाँ पे पूछा और ज़्यादातर के हमें जवाब मिले हैं और इन पे हमने सारी वीडियोस बनाई हैं और वो वीडियोस आप वन बाय वन देख सकते हैं, ठीक है। तो आप ये देख लीजिए, ये सभी सवाल हमने पूछे थे PF अधिकारी से, जिनके जवाब हमें मिले हैं और इन पे मैं आपको वीडियोस ऑलरेडी दे रहा हूँ। आप इन टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस मेरे चैनल पे देख सकते हैं, अलग-अलग टॉपिक के हिसाब से मैंने बनाया है। तो अब आप देख लीजिए अधिकारी ने क्या कहा है और मैं लूँगा आपसे विदा। मिलेंगे हम अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।